नमस्कार एंड welcome friends. कुछ साल पहले तक मैं Organization का मतलब समझती थी मार्केट से नए कंटेनर ले आना, कलरफुल से, ब्यूटीफुल से, अच्छे से लेबलिंग कर देना। बट Organization ये सब नहीं है। यहाँ पे मैं कुछ tips और ट्रिक्स शेयर कर रही हूँ जिससे शायद आपको कुछ हेल्प मिले। कंटेनर आप कहाँ रख रहे हैं? अगर ऊपर के लेफ्ट में रख रहे हैं तो लेवलिंग फ्रंट की तरफ कीजिए, और अगर आप पुल आउट पे Containers रख रहे हैं तो टॉप पे लेवलिंग कीजिए। उनकी विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी होगी। हर कंटेनर के लिए लेवलिंग मेथड अलग होगी। Containers को लेवलिंग करने के लिए मार्केट से एक्सपेंसिव और फैंसी लेवलर की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप घर पे ही इनको बना सकते हैं। पेपर को मैंने एक वन साइडेड पेपर को फोल्ड किया। बैंगल से मुझे जितना बड़ा कंटेनर चाहिए उतना बड़ा मैंने शेप दे दिया, और जो सीजर पैटर्न वाले आते हैं टेन या फिफ्टीन रुपीज़ में, उसे मैंने कट कर दिया। तो एक प्रॉपर डिज़ाइन का लेवलर मेरे पास रेडी है। यही नहीं, जब हम घर में आर्ट एंड क्राफ्ट करते हैं तो इस तरह से कुछ पेपर्स मिल जाते हैं हमें, जिन्हें हम फेंक देते हैं। उससे भी आप इस तरह से लेवलर बना सकते हैं। किस कलर का लेवलर चाहिए वो आपके चॉइस पे डिपेंड है। साथ ही आपको किस कंटेनर पे लगाना है, जैसे अगर ब्लू कलर का कैप है कंटेनर का तो उस पे येलो या रेड कलर का लेवलर अच्छा लगेगा। उस पे आप लेबल कर दीजिए शुगर, टी जो भी, और बस ट्रांसपेरेंट सेलो टेप से उसको चिपका दीजिए। आपका लेबल खराब नहीं होगा। अगर आपके पास कंटेनर का सेट है तो उसमें सेम टाइप के लेवलिंग यूज़ कर लीजिए, या कोई आप पैटर्न या थीम चूज कर सकते हैं। इन लेबल को जो आपने सेलो टेप से चिपकाया है उसको निकालना इतना डिफिकल्ट नहीं है। आप बस उसको खींच के निकाल सकते हैं, पील ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे शुगर और टी मैंने दोनों ही एक ही कलर से मार्क किया है, डेकोरेटिव लगता है। मेरे पास ये कंटेनर फाइव का सेट था, था तो सिक्स का, लेकिन एक शायद खराब हो गया है, तो उसमें मैं टी और शुगर एक कलर से लेबल किया है, और जो जैसे हल्दी अजवाइन को दूसरे कलर से, क्योंकि इनको मैं एक जगह रखती हूँ तो गलती से चाय में मैं अजवाइन ना डाल दूँ। Containers और लेबलिंग तो डन हो गई, लेकिन उनको हम सिर्फ लाइन से रख देंगे तो शायद उनका लुक ना आए। जैसे यहाँ पे आप देखिए, मैंने लाइनर बिछा के वही कंटेनर रखा तो लुक डिफरेंट है। अगर आपको जगह कम पड़ रही है तो आप उसको जिगजैग पैटर्न में रखिए, थोड़ा एक्स्ट्रा स्पेस मिल जाएगा, तो कुछ और कंटेनर आप पीछे की तरफ शिफ्ट करके रख सकते हैं।
आपके कंटेनर अच्छे ही दिखेंगे। मोस्ट ऑफ द कंटेनर हमारे घर में फ्री में ही अवेलेबल हैं। जैसे ये कंटेनर फ्री का तो मैं नहीं बोलूँगी, ये मुझे गिफ्ट मिला था। देखने में अच्छे हैं बट मेरे साथ एक छोटी सी प्रॉब्लम आती है इन कंटेनर के साथ। इनकी लेवलिंग मैं टॉप में करती हूँ, कैप में, और जब मैं कैप खोलती हूँ और उसको वापस लगाती हूँ तो इनका जो लिखा हुआ नेम है वो डायगनली हो जाता है, ना तो वो साइड में रहता है ना फ्रंट में, तो थोड़ा मुझे उल्टा उल्टा लगता है। ये जो है चॉकलेट स्प्रेड के बॉक्सेस थे। चॉकलेट स्प्रेड मोस्टली हम बच्चों को चपाती में या ब्रेड में देते हैं, तो इसका पीलिंग अभी करना बाकी है। एक्चुअली मैं करूंगी भी नहीं क्योंकि इनका मैं कुछ डेकोरेटिव आगे आपको बताने वाली हूँ। ईयरबड के कंटेनर्स, ये जॉनसन जॉनसन का ईयरबड है, उसके बॉक्सेस थे, और ये पिज्जा स्प्रिंकल के। यही नहीं, आप इवन जो जूसेस होते हैं उनकी बॉटल्स भी, क्योंकि फूड ग्रेड के होते हैं तो इनको आप यूज कर सकते हैं। इन कंटेनर्स में वो चीज़ें रखिए जो रोल आउट हो जाती हैं, जैसे मस्टर्ड सीड, सौंफ, छोटे पीसेस हैं तो निकालना आसान होता है। इनको भी हम डेकोरेट करेंगे। प्रॉब्लम आती है इनको फिलिंग की कि कम चौड़े मुंह में हम कैसे फिल करें, तो उसके लिए आप पेपर का कोन बना के आसानी से फिलिंग कर सकते हैं। और जो चौड़े वाले कंटेनर्स हैं वो चीज़ें रखिए जिसको आपको हाथ डाल के निकालना है, जैसे इलायची, लौंग, बड़ी इलायची एसेट्रा, वो हम काउंट करके निकालते हैं। और जो कम चौड़े के हैं उसमें मसाले रख सकते हैं। जैसा मैंने अभी कहा कि जो हमारे घर पे कंटेनर्स हम निकालते हैं दूसरी चीज़ों के, उनके ये लेवलिंग निकालना डिफ़िकल्ट होता है। अगर आप खींच के निकालेंगे तो वो अपने ग्लू के गंदे दाग छोड़ जाते हैं। तो इनको ब्यूटीफुल बनाने का बहुत अच्छा तरीका है कि आपके घर में जो भी सामान आता है, जैसे ये केक का एक रैपर था, इसका पैटर्न बहुत ही खूबसूरत था, इसमें सेलो टेप लगा है तो लगा रहने दीजिए, डज not matter. इसी तरह जो चॉकलेट के रैपर आते हैं, इनका भी पैटर्न अगर प्रिंट उसमें अच्छा है तो आप यूज कर सकते हैं। जिस कंटेनर को आपको लेबल करना है, कवर करना है, उसका आप हाइट देख लीजिए कि कहाँ से कहाँ तक करना है। जहाँ अलग से पुराना लेवलर है बस हम वहीं करेंगे। जैसे कि ये लगभग साढ़े तीन सेंटीमीटर था। इंच से मेज़र मत कर दीजिए क्योंकि वो शायद ना आपको गलत रीडिंग दे दे, तो सेंटीमीटर का यूज़ कर दीजिए। मैंने साढ़े तीन सेंटीमीटर उसकी विड्थ ली है और सरकमफेरेंस मेज़र करके वो कुछ साढ़े बाईस सेंटीमीटर का आ रहा था, तो मैं उसे दो सेंटीमीटर कम लूँगी। कम लेने का एक मेरा प्रॉपर मोटो है कि जब आप चारों तरफ लगाएंगे तो थोड़ी जगह छूटी होनी चाहिए, ये देखने के लिए कि उसमें अभी कितना स्पाइसेस बचा हुआ है।
तो अगर आपके पास दो टाइप के कंटेनर हैं और मटेरियल एक है तो पहले आप सेम टाइप के कंटेनर को लेवल कीजिए। अगर आप पेपर बचता है तो दूसरे कंटेनर को लेवल कीजिए ताकि वो सेम पैटर्न में आ जाए। मैं इसको जितना मैंने विड्थ लिया है twenty one, twenty two and half था तो उसको मैं 20 सेंटीमीटर ले रही हूँ और उसका जो चौड़ाई था उसका मेज़र कर ले रही हूँ। उसी मेजरमेंट के मैंने स्ट्राइप कट कर लिए हैं। आप सीजर जो यूज कर रहे हैं उससे फिर आप कपड़ा नहीं कट कर सकते क्योंकि वो सीजर खराब हो जाती है। एक स्ट्राइप कट करने के बाद उसी के मेजरमेंट का बाकी के स्ट्राइप कट कर लीजिए मार्क करके। मार्किंग जब आप कर रहे हैं तो सामने की तरफ मत कीजिए, पीछे की तरफ कीजिए, नहीं तो आपका वो जो मार्किंग का निशान है वो गंदा लगेगा। पीछे रख के मैंने उसको प्रॉपर मार्किंग कर लिया है। स्केल से लाइन खींच के उसको मैंने कट कर लिया है। टाइम बहुत ज़्यादा नहीं लगा। ऑनेस्टली बता रही हूँ कि मुझे ये पूरा करने में हार्डली पंद्रह मिनट का काम था ये। हाँ, थोड़ा कैमरा सेट करने में और यहाँ वहाँ करने में थोड़ा बहुत पाँच दस मिनट यहाँ वहाँ हुआ होगा। इसको स्ट्राइप कट करने के बाद मैं आपको बताती हूँ कि इसको चिपकाना कैसे है। पहले ही आप सेलो टेप पतले पतले पीसेस कट करके कंटेनर के ऊपर रख लीजिए और जिस कंटेनर के ऊपर पेपर रोल करना है उस पे आप ये स्ट्राइप रखिए। सेलो टेप से उसको एक एंड पे चिपका दीजिए और फिर रोल करते हुए दूसरे एंड पे आइए। यहाँ भी सेलो टेप से अच्छे से सिक्योर कर दीजिए। एजेस पे सिक्योर करना ज़रूरी है। ये कंटेनर मुझे तो बहुत ब्यूटीफुल लगा। आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये कैसे लग रहे हैं। मैंने सारे कंटेनर्स को इसी तरह कवर कर दिया है। अब आते हैं लेवलिंग पे। तो कवर होने के बाद अगर हम लेवलिंग भी इन्हीं पेपर से करेंगे तो ये और ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेंगे। सच में लगेंगे कि these are the market one. तो मैंने जो कैप है उस साइज का पेपर कट कर लिया है जितने मुझे चाहिए। जैसे यहाँ पे सिक्स कंटेनर है तो सिक्स एजेस पे उसको बस थोड़ा सा सीजर से ही राउंड शेप दे दिया है, बस एजेस कट की है, that's all. और बस जैसा मैंने पहले बताया था इनको टॉप पे रखिए और इनकी लेवलिंग कर दीजिए और सेलो टेप से कवर कर दीजिए, ये सिक्योर हो जाएंगे।
सेलो टेप से पूरा कवर करने का मेरा मोटो यही है कि अगर स्पाइसेस निकालते समय उसमें गंदा हाथ लग जाए या थोड़ा बहुत पानी चला जाए तो उनकी लेवलिंग मिटे नहीं, खराब ना हो। जो कंटेनर अभी फिल्ड हैं, सिर्फ मैंने उनको लेवलिंग किया है और जो कंटेनर खाली हैं उनको ऐसे रहने दिया। तो जब मैं सामान रखूंगी तब मैं उनमें लेवल करूंगी। ये कंटेनर देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं। इनको आप स्टैक करके रखिए या बाजू-बाजू में रखिए, your choice. Containers को जो एक जैसे हैं, अगर आप उनको एक जगह रखेंगे वैसे ही वो ऑर्गेनाइज लगने लग जाते हैं। अगर आपके पास स्पेस कम है तो उनको एक के ऊपर एक स्टैक कर सकते हैं। कुछ कंटेनर्स ऐसे होते हैं कि जो सेट के नहीं हैं, नो प्रॉब्लम, उनको पीछे रख दीजिए और सामने से एक जैसे कंटेनर रख दीजिए। यहाँ नीचे मैंने ड्राई फ्रूट्स रखे हैं और एकदम राइट कॉर्नर पे मेरे बेटे का टिफिन, लेफ्ट कॉर्नर पे ready to eat food items. Spices मैं किचन में गैस स्टोव के जस्ट नीचे वाले ड्रॉर में रखती हूँ। जो स्टॉक है वो सेकंड वाले में, ताकि फिलिंग करते समय मुझे प्रॉब्लम ना जाए। और हैंडी जैसे कि मसाले के डब्बे, चाट मसाला वगैरह, वो सब ऊपर ही वाले ड्रॉर में रखती हूँ। छोटे-छोटे पाउचेस हमें पहले यूज़ कर लेना चाहिए, इसलिए वो वहीं एक कंटेनर में। स्पाइसेस ताकि खाना बनाते समय मुझे बहुत ना झुकना पड़े। वहीं नीचे बड़े कंटेनर हैं तो अगर कुछ ख़त्म भी हो गया तो फिलिंग में प्रॉब्लम नहीं आती है। कंटेनर्स हो गए, लेवलिंग हो गई, सेग्रीगेशन हो गया। अब आप कंटेनर्स को ऐसे कहीं भी रख देंगे तो अच्छे नहीं दिखेंगे। जैसे ये चार बॉक्सेस हैं, इनको मैंने एक अलग से प्लास्टिक के कंटेनर में रखा। जम तो गया, बट इनको निकालने में प्रॉब्लम होती है। तो आपके पास अगर पुराने पेन पड़े हैं या कोई भी किचन में पुराना, जैसे ये पीलर है, तो इसको मैं इसके ऊपर रख देती हूँ। इससे फ़ायदा ये है कि जो ये कंटेनर जब मैं उनके ऊपर रखूँगी ये थोड़े स्लांटिंग रहेंगे, तो इनको हाथ से निकालना बहुत आसान है। सामने से देखिए आपको डिफरेंस समझ में आ जाएगा, उठाना कितना इजी होगा। और ये एक कॉर्नर पे एकदम फिट हो गया। अगर आप ये ऐसे रोल वाले कंटेनर रखेंगे, एक दूसरे के ऊपर स्टैक करने पे वो लुढ़क जाएंगे, तो उसके लिए बस एक प्लास्टिक का कैप लीजिए और उस पे फिर रखिए। अगर आपको लगता है फिर भी लुढ़केंगे तो एक चम्मच का सपोर्ट दे दीजिए। ये कंटेनर मैंने यहाँ पे रख दिए, उन्हीं के बाजू में दूसरे। अगर मुझे पूरे कंटेनर लेवल करने का टाइम नहीं मिला, नो प्रॉब्लम, नेक्स्ट टाइम कर लेंगे।
यहीं पे मैंने तीसरी रो रखी, लेकिन मुझे थोड़ा कंजस्टेड लगा। अगर स्पेस नहीं होता तो वहीं रखती। स्पेस था, इसलिए मैंने ऊपर वाले कंटेनर में रख दिया। Thank you so much friends for your support. Hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको पसंद आया हो तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, शायद उनको भी पसंद आ जाए। Thank you so much.